आज मैं बनाऊंगी बहुत ही मज़ेदार nashta जिसे बनाना बहुत आसान होता है। इसे आप बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। बच्चे इसे बहुत ही शौक से खाएंगे, खाने में भी बहुत टेस्टी है और बच्चों की पसंद को भी यहाँ पर हम ध्यान में रखेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक बर्तन ले लेंगे। हमें इसमें बेसन का घोल बनाना है। तो यहाँ पर मैंने बेसन ले लिया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और पानी डालकर इसका एक अच्छा सा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। घोल बनाने के बाद इसमें हम ऊपर से हरा धनिया पत्ता डाल देंगे, इसे भी मिक्स कर देंगे और इसे एक साइड रख देंगे। अब हम इसकी फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक पैन ले लिया, उसमें थोड़ा सा तेल डाल दिया है। तड़के में यहाँ जीरा और हींग डालेंगे। जब ज़ीरा चटकने लगेगा तो इसमें हम बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे। प्याज को भी एक मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे। जब ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगी तो इसमें हम कुछ वेजीज ऐड करेंगे, जिसमें यहाँ मैंने गाजर लिया है, थोड़े से शिमला मिर्च डाल देंगे और थोड़े से यहाँ पर कॉर्न और मटर लिए हैं। इनको भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें हम बॉयल किए हुए आलू को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो आलू लिए हैं और इसको भी अच्छे से मैश करके इसमें मिलाएंगे और अच्छे से इसे भी मिक्स कर देंगे। स्पैचुला की हेल्प से आलू को हम अच्छे से मैश कर देंगे। इसके बाद इसमें मैंने सब्जी मसाला डाला है थोड़ा सा और नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। और अब इन सबको तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे और उसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। स्टफिंग हमारी बनके तैयार हो जाएगी। तो अब हम इसको एक साइड ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर ये तैयार हो गई है। अब दूसरी साइड हम इसी पैन में जो घोल हमने तैयार किया था उसी से हम इस तरीके से चीला बना लेंगे। चीला बनाते समय आप इस बात का ध्यान ज़रूर दें, चीला बहुत मोटा नहीं होना चाहिए, हमें पतले ही चीले बनाकर तैयार करने हैं। इसके साइड में थोड़ा सा तेल डाल देंगे और फिर इसको हम पलट देंगे। तो चारों साइड से हम इस तरीके से इसको निकाल लेंगे और पलट कर दूसरी साइड भी पका लेंगे। तो इसी तरीके से हम पहले सारे जो चीला है वो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सभी चीला बना लिए हैं। अब हम इसकी रोल बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर आलू ले लिए हैं स्टफिंग के लिए और चीले के पीछे साइड वाली साइड हम शेज़वान सॉस लगाएंगे और मेयोनीज़ लगाएंगे। बच्चों को ये पसंद आता है इसलिए मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। आप अगर चाहें तो हरी चटनी या अपने मनपसंद का कोई भी सॉस इसमें लगा सकते हैं। इसके बाद ये फिलिंग को हम डाल देंगे और इसको रोल कर देंगे। तो आप इस तरीके से बच्चों को बनाकर Lunchbox में दे सकते हैं और चाहे मॉर्निंग ब्रेकफास्ट हो या इवनिंग स्नैक्स, आप इसे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से ये बन जाता है, खाने में भी बहुत टेस्टी होता है और घर में अवेलेबल सामानों से ही हमने इसको बनाया है। तो इस तरीके से आप भी इसको बनाएं और एंजॉय करें और बच्चों को इसे Lunchbox में ज़रूर दें, वो भी इसे खूब पसंद करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही और नई नई वीडियो के लिए मेरे साथ बने रहें। Thank you.